हेलो स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग करंट अफेयर्स के सिलसिला को आगे बढ़ाते हैं और सोने के पहले करंट अफेयर्स को एक बार रिवाइज करवा देते हैं। भारत ऑस्ट्रेलिया के बीच में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल सीरीज, हमने करंट अफेयर्स जो कर रहे थे स्पोर्ट्स वाला, उसी को कंटिन्यू कर रहे हैं। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में टी ट्वेंटी सीरीज हुई थी, इंटरनेशनल सीरीज थी और इसके अंदर पांच मैच हुआ था। भारत ने चार एक से जीता था। इसमें भारत टीम के कप्तान सूर्य कुमार यादव और सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी भारत की तरफ से ही रवि बिश्नोई थे। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2023 ये भारत के अंदर हुआ था, घरेलू सीरीज है, अलग-अलग शहरों में आयोजित हुआ। आ, क्रिकेट प्रारूप अगर है तो टी ट्वेंटी वाला है। पंजाब ने पहली बार इसको जीता है, बड़ौदा उपविजेता रहा है और सबसे खिलाड़ी अभिषेक शर्मा है। तो खैर ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बस आपको यहाँ पे क्या याद रखना है कि सैयद मुश्ताक, मुश्ताक अली ट्रॉफी जो है वो क्रिकेट से रिलेटेड है, ये ध्यान रखिएगा। जैसे विजय हजारे ट्रॉफी से ही पूछ देता है किस खेल से रिलेटेड है विजय हजारे, तो विजय हजारे भी डोमेस्टिक क्रिकेट सीरीज है, यानी भारत के अंदर खेला जाता है। हरियाणा ने जीता है पहला प्राइज, दूसरा राजस्थान ने जीता है और सुमित कुमार हरियाणा से। तो बेसिकली आपको जानना है विजय हजारे ट्रॉफी जो है वो किस, वो किस खेल से रिलेटेड है और हरियाणा ने जीता है, बस इसको याद रखिए, इतना काफी है। एफ आई एच, अब हॉकी की तरफ हम लोग चलते हैं। F I H hockey pro league महिला का 2022-23 जुलाई में हुआ। कहां पे हुआ? जुलाई में हुआ और इसको जीतने वाला नीदरलैंड है और हारने वाला अर्जेंटीना है। यानी F I H hockey pro league महिला को नीदरलैंड ने जीता, ऑस्ट्रेलिया अर्जेंटीना हारता है। एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी पुरुष 2023 भारत में हुआ है, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। भारत में हुआ, चेन्नई में हुआ। भारत ने इसको जीता है, रिकॉर्ड फोर्थ टाइम भारत ने इसको जीता है। उप विजेता मलेशिया है और player of the tournament Mandeep Singh है भारत के। तो एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी जो पुरुष वाला है, याद रखिएगा, भारत ने चौथी बार जीता है और भारत में ही चेन्नई में आयोजित हुआ। हॉकी फाइव एस एशिया कप 2023 अगस्त से दिसंबर के बीच में आयोजित हुआ। इसमें जो पुरुष हॉकी फाइव एस था ना, उसको भारत ने जीता पाकिस्तान को हराकर, और जो महिला फाइव एस था उसको भी भारत ने जीता लेकिन थाईलैंड को हराकर। तो पुरुष वाले में पाकिस्तान को हराया भारत ने, महिला वाले में थाईलैंड को हराया भारत। और ये जो हॉकी फाइव एस है, ये हॉकी ही है, हॉकी का एक छोटा और अटैकिंग रूप है और इसमें प्रत्येक टीम के सिर्फ पांच खिलाड़ी और चार, चार माने पांच खिलाड़ी जिसमें चार फील्ड खिलाड़ी और एक गोलकीपर होते हैं। तो शॉर्ट फॉर्म में काफी तेजी से इसको खेला जाता है।
सातवां महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी 2023 झारखंड के रांची में हुआ। भारत ने जीता, दूसरी बार जापान को हराया। तो इस महिला एशिया चैंपियंस ट्रॉफी भारत जीतता है दूसरी बार और जापान को हराता है। Sultan of Johor Johor cup Johor cup के बारे में पूछा जाता है। ये मलेशिया में हुआ था और जर्मनी जीता है, ऑस्ट्रेलिया को हराया है, इसमें भारत भी है और ये इंपॉर्टेंट है। भारत ने थर्ड पोजीशन प्राप्त किया है पाकिस्तान को हरा के। पाकिस्तान को हराने का मतलब है कि गोल्ड मेडल ले लेना एक तरह से, अगर हार जाती तो समझो क्या होता। तो भारत ने पाकिस्तान को हरा के थर्ड स्थान प्राप्त किया है, विजेता जर्मनी है, उप विजेता ऑस्ट्रेलिया है। F I H hockey pro league पुरुष वाला, महिला वाला भी देखना, पुरुष वाला देखना, अभी ये है। नीदरलैंड ने जीता है, ग्रेट ब्रिटेन को हराया और भारत की टीम चौथे यानी फोर्थ पोजीशन पे है। थर्टीन हॉकी इंडिया सीनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप पंजाब ने जीता है, इसको बहुत याद करने की जरूरत नहीं है। तेरहवां हॉकी पुरुष जूनियर विश्व कप 2023, इसको देख लीजिएगा। थर्टींथ हॉकी पुरुष जूनियर विश्व कप 2023 कुआलालंपुर में हुआ, दिसंबर में हुआ, यानी मलेशिया के कुआलालंपुर में हुआ, दिसंबर में हुआ। जर्मनी ने रिकॉर्ड सातवीं बार जीता, हराया है फ्रांस को और भारत भी पहुंच गया था, लेकिन स्पेन ने भारत को हरा दिया और स्पेन हो गया थर्ड पे, भारत चला गया फोर्थ पे। सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी या किसी भी चीज में भारत का कहीं कोई योगदान नहीं है, तो इतना याद करने की जरूरत नहीं है। आपको याद रखना है कि जर्मनी ने रिकॉर्ड सातवीं बार जीता, भारत फोर्थ पोजीशन पे था, भारत को स्पेन ने हरा दिया। दसवां हॉकी महिला जूनियर विश्व कप 2023 दिसंबर में हुआ है। नीदरलैंड ने इसको जीत लिया, महिला वाला नीदरलैंड ने जीत लिया, अर्जेंटीना को हरा दिया और ब्रॉन्ज मेडल जो जीता है वो बेल्जियम में जीता है, भारत कहीं भी टिका नहीं। तो इतना काफी है, इतने से आपका काम हो जाएगा। भारत का जो टीम था, टीम महिला टीम थी, वो नाइन्थ पोजीशन पे थी। Fourteenth SAFF championship, fourteenth SAFF championship ये याद कर लीजिएगा, बेंगलुरु कर्नाटक में हुआ था। बेंगलुरु के कांतीरवा स्टेडियम में भारत ने रिकॉर्ड नौवीं बार जीता, रिकॉर्ड नौवीं बार जीता है, कुवैत को हराया है। सबसे मूल्यवान खिलाड़ी, अब चूंकि सैफ है तो सबसे मूल्यवान खिलाड़ी गोल्डन बॉल जो है सुनील छेत्री को मिला भारत के, और गोल्डन सबसे गोल सब सर्वाधिक गोल करने वाले को गोल्डन बूट मिलता है, वो बूट भी सुनील छेत्री को ही मिला जो जिन्होंने पांच गोल किया भारत के। तो ये इंपॉर्टेंट है कि दोनों सुनील छेत्री नहीं लिया तो ज्यादा आसान हो जाता है। Fifty fourteenth SAFF championship. One thirty two, एक सौ बत्तीसवां डुरंड कप 2023 कोलकाता, गुवाहाटी और कोकराझार में इस आयोजित हुआ। मोहन बागान सुपर जायंट ने जीता और ईस्ट बंगाल ने हारा, तो इसको लेकर बहुत ज्यादा याद नहीं करना है। 132 डुरंड कप कहाँ हुआ ध्यान रखिएगा। फीफा महिला विश्व कप है, अब चूंकि महिला विश्व कप है तो जानना है। फीफा महिला विश्व कप 2023 ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड दोनों ही जगह पे आयोजित हुआ। स्पेन ने इसको जीता है, इंग्लैंड को हराया है। स्पेन ने फीफा महिला विश्व कप को पहली बार जीता है। Golden ball Aitana Bonmati Spain, golden boot Hinata Miyazawa 5 goal Japan. तो इस तरह से सैफ पुरुष अंडर 19 चैंपियनशिप नेपाल के काठमांडू में हुआ, भारत जीता पाकिस्तान हारा, ठीक है, पाकिस्तान को इन्होंने हरा दिया। तो सैफ अंडर 19 में भारत जीतता है और पाकिस्तान को हराता है। क्लाइमेट कप, क्लाइमेट कप का आयोजन कहाँ हुआ ये ध्यान रखना है, सितंबर की बात तो याद रखिएगा। क्लाइमेट कप का आयोजन हुआ था लद्दाख के लेह में। और भारत का ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाता है, भारत का पहला शून्य पॉलिथीन और न्यूनतम अपशिष्ट फुटबॉल टूर्नामेंट है, जहां कम से कम प्लास्टिक और कम से कम इस तरह का कचरा यहां से निकला है। विजेता दिल्ली एफसी है और उप विजेता है तिब्बत नेशनल स्पोर्ट्स एसोसिएशन। तो दिल्ली एफसी जीतता है और तिब्बत नेशनल स्पोर्ट्स एसोसिएशन हारता है। क्लाइमेट कप याद रखिएगा। किंग्स कप 2023 थाईलैंड में हुआ, जीतने वाला इराक है, हारने वाला Thailand. SAFF under 16 championship, SAFF under 16 championship Bhutan में हुआ, भारत जीतता है और बांग्लादेश हारता है सैफ अंडर 16 को। Merdeka cup, Merdeka cup actually Malaysia में हुआ था, ठीक है, कुआलालंपुर में हुआ था। तजाकिस्तान जीतता है, मलेशिया हारता है, इसको आराम से आप छोड़ सकते हो, टेंशन नहीं लेना है इसको लेकर। फीफा क्लब विश्व कप 2023 सऊदी अरब के जिद्दा में हुआ, विजेता मैनचेस्टर सिटी है और फ्लुमिनेंस एफसी इसको हारता है। तो इसको आप चूंकि क्लब वाला है ना, तो क्लब वाले को आप इग्नोर कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। कोरिया ओपन, आप कोरिया ओपन को इसलिए आपको देखना है क्योंकि भारत है यहाँ पे। इस तरह के इंटरनेशनल टूर्नामेंट में अगर भारत आ जाता है तो आपको देखना है। कोरिया, दक्षिण कोरिया ओपन दक्षिण कोरिया यानी साउथ कोरिया में हुआ और सात्विक साईराज, ठीक है, सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी दोनों इंडिया के हैं। सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी दोनों ने इसको जीता है, तो ये इंपॉर्टेंट है। बीडब्ल्यूएफ कनाडा ओपन जुलाई में हुआ। कनाडा ओपन जो हुआ है उसको लक्ष्य सेन ने जीता है।
लक्ष्य सेन पुरुष का जो सिंगल हुआ उसमें लक्ष्य सेन ने जीता है और महिला एकल में अकाने यामागुची जो जापान के हैं वो हारे। बीडब्ल्यूएफ विश्व चैंपियनशिप 2020 विजेता कुनलावुत वितिर सिंह। अब इसको इसमें एक्चुअली इसको आप इग्नोर कर सकते हैं। बीडब्ल्यूएफ विश्व चैंपियनशिप को डेनमार्क के कोपेनहेगन में हुआ था, इसको आप छोड़ सकते हो। बीडब्ल्यूएफ ऑस्ट्रेलिया को आप ऑस्ट्रेलिया ओपन में चूंकि भारत आ जाता है इसीलिए एक बार देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं बट देख लेना इसको। बीडब्ल्यूएफ ऑस्ट्रेलिया ओपन सिडनी में आयोजित हुआ, वेंग होंग यांग चीन के जीते हैं और प्रणय एच एस को हरा हरा दिया है, ठीक है। तो प्रणय एच एस साहब जो है वो हारे। इसके बाद इंडोनेशिया मास्टर सुपर 100 2023 सितंबर में हुआ है और उत्तरी सुमात्रा यानी सुमात्रा में हुआ इंडोनेशिया के। किरण जॉर्ज भारत की जीते हैं और कु ताकाकाशी ताकाहाशी कु तू कु ताकाहाशी इन्हों ये जापान के ये हारे। बीडब्ल्यूएफ चीन ओपन 2023 चीन के चांगझोउ में आयोजित हुआ और इसको छोड़ दीजिए, ठीक है, इसको छोड़ दीजिए, जो नहीं आ, जो इंपॉर्टेंट नहीं है उसको एकदम छोड़ दीजिए और नहीं आएगा तो नहीं आएगा। अबू धाबी मास्टर्स 2023 भारत अगर है तो उसको ध्यान रखना है। अबू धाबी मास्टर्स तो अबू धाबी की बात है, सऊदी सऊदी अरब अमीरात, संयुक्त अरब अमीरात सॉरी यूएई के अंदर हुआ था, अबू धाबी में हुआ। और उन्नति हुड्डा भारत की, उन्होंने जीता है। और कमाल की बात है कि भारत के इमाद फारूकी सामिया को हराकर, दोनों ही भारत हैं, उन्नति हुड्डा ने जीता है और इमाद फारूकी सामिया वहां पे हारी। महिला युगल की बात करें तो महिला युगल में तनीषा क्रेस्ट्रो और अश्विनी पोनप्पा, तो तनीषा क्रेस्ट्रो और क्रेस्टो और अश्विनी पोनप्पा दोनों भारत की जीती हैं और इन्होंने डेनमार्क को हराया है, यानी जूली फिन इप्सेन और मार सुडो दोनों डेनमार्क की हैं, इनको इन्होंने हरा दिया है। एटी फिफ्थ सीनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप, राष्ट्रीय ध्यान रखिएगा, राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप गुवाहाटी में हुआ था, ये इंपॉर्टेंट है। चिराग सेन ने जीता है पुरुष वाला एकल, वो देख लीजिएगा, और महिला एकल अनमोल खर्ब ने जीता है, ठीक, उप विजेता छोड़ सकते हैं। BWF world tour final 2023 चीन के वांगझोउ में हुआ था, इसको छोड़ दीजिए, इसको याद करने की जरूरत ठीक है, इसको भी छोड़ो।
Ultimate table tennis season season four 2023 का पुणे महाराष्ट्र में हुआ। गोवा चैलेंजर्स ने जीता है टेबल टेनिस को और चेन्नई लॉयंस को हराया है, इसको ध्यान रखिएगा। इसी तरह से एट्टी फिफ्थ राष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप कहाँ हुआ? पंचकुला, हरियाणा। जीतने वाले कौन है? हरमीत राजुल देसाई। हारने वाले कौन है? जी साथियान। ये इंपॉर्टेंट है। बाकी और को छोड़ दो, सिंगल को याद कर लो। आ, इसको भी आप छोड़ सकते हैं। जिसको छोड़ना है उसको छोड़ दीजिए। जहाँ इंडिया नहीं है बाहर में ना, उसमें उतना ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। रेयर ही सवाल आते हैं, अभी तक का यही ट्रैक रिकॉर्ड रहा है। साठवां राष्ट्रीय शतरंज चैंपियनशिप 2023 पुणे महाराष्ट्र में हुआ था। सेतु रमन एसपी और विष्णु प्रसन्ना भी ने इसको जीता है। उसी तरह से फीडो, फीडे फीडे याद रखिएगा, भारत जीते या कोई जीते फर्क नहीं पड़ता। फीडे शतरंज विश्व कप 2023 बाकू अजरबैजान में हुआ, यह इंपॉर्टेंट है। अजरबैजान में हुआ इंपॉर्टेंट है। पुरुष वर्ग में मैग्नस कार्लसन फेमस है, नॉर्वे के हैं, इन्होंने जीता है। और आर प्रज्ञा नंदन, आर प्रज्ञा नंदन जो भारत के हैं वो विजेता है। महिला की बात करें तो महिला में रूस ने जीता है। रूस के अलेक्जेंड्रा गोरियाच गोरियाचकीना और गोरियाचकीना ने इसको जीता है। चलिए, टाटा स्टील शतरंज शतरंज भारत रैपिड और ब्लिट्ज ये दोनों ही है। तो इसका आयोजन कोलकाता में हुआ था और कोलकाता में हुआ था। दरअसल हुआ यह है कि इसके इसमें आप रैपिड वाले में मैक्सिमम मैक्सिम वाचियर लाग्रेव जो फ्रांस के हैं वो जीते हैं और ब्लिट्ज में अलेक्जेंडर ग्रीस ग्रिसचुक जो रूस के हैं वो जीते हैं। महिला की बात करें तो रैपिड में भारत की दिव्या देशमुख हैं, तो वो ध्यान रखिएगा। और अगर ब्लिट्ज की बात करें महिला की तो जू वेंजून है चीन की और भारत की जो है कुनेरू हम्पी है जो हारी। फीडे ग्रैंड स्विस और महिला ग्रैंड स्विस 2023 यूके में हुआ। फीडे ग्रैंड स्विस और महिला यूके में हुआ। विजेता विदित संतोष गुजराती भारत और हराया है अमेरिका के हिकारू नाकामुरा को। तो विदित संतोष गुजराती भारत की हैं, उन्होंने ग्रैंड स्विस ओपन को जीत लिया है। और ग्रैंड स्विस महिला को जीतने वाले भी इंडिया ही है। आर वैशाली ने जीता है अन्ना मुजीचूक यूक्रेन को हराकर। फीडे का जो विश्व रैपिड ब्लिट्ज चैंपियनशिप 2023 है, ये समरकंद उज्बेकिस्तान में हुआ और इसको जो है मैक्सन कार्लसन ने, ठीक है, मैग्नस कार्लसन ने सातवीं बार जीता है, ये इंपॉर्टेंट है। डैनियल डुबोव रूस के हैं, उनको हराया है, तो इसको याद रखिएगा, ठीक है, इसको याद रखना है, क्योंकि भारत सीधा सीधा आपको यहाँ दिखेगा कोनेरू हम्पी, महिला रैपिड के अंदर कोनेरू हम्पी जो है वो उप विजेता हैं और अनास्तासिया बोइनारुक रूस की हैं, उन्होंने उसको जीता है। चेन्नई ग्रैंड मास्टर्स चेन्नई में हुआ, भारत के चेन्नई में, और डी गुकेश भारत के हैं, उन्होंने जीता है, और अर्जुन एरिगैसी वो भी भारत के, उन्होंने उसको वो हारे हारे हैं। तो ये फैक्ट है, यहां तक आज रोकते हैं, इसके बाद आगे की जो आगे के फैक्ट्स हैं वो हम लोग कल करेंगे। आज के लिए गुड नाइट।